नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। राष्ट्रपति draupadi मुर्मू ने एक बार CJI dy chandrachud से भरी सभा में कहा था कि आपकी अदालतों में जो फैसले होते हैं उसमें न्याय नजर नहीं आता है। कुछ ऐसा कीजिए कि अदालतों से जो फैसले आए उसमें सबको न्याय मिले, गरीब जो हैं वो इंसाफ पाएं, ऐसा कुछ मैकेनिज्म तैयार कीजिए। और उसके बाद CJI dy chandrachud ने एक बार पूरे देश के जजों को निर्देश दिया कि आप सब यह तय कर लें कि हम सब गरीबों की आवाज बने, पीड़ितों की आवाज बने, उन्हें न्याय दें, यह हमारी पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। किसी के सताए लोगों को इंसाफ मिले यह सुनिश्चित होना चाहिए। और उसके बाद लगा कि अदालतों ने अपना काम करना शुरू कर दिया है, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसा मामला आया जिसे देखने के बाद तमाम उस बेंच में बैठे हुए जस्टिस महोदय गुस्से से लाल हो गए, मन व्यथित हो गया, दुखी हो गए कि इनकी अदालतों में बैठे जजों ने यह क्या कर दिया है। इतनी भयंकर गलती, इतना गलत इन लोगों के फैसले जिसे तुरंत में रद्द करना पड़ा। और यह फैसला जो रद्द हुआ है कहीं और का नहीं, Patna high court का फैसला रद्द हुआ है। निचली अदालतों के जजों को फटकार लगाई गई है। जो Patna high court में जज साहब बैठे हुए हैं उन सबको फटकार पड़ी है, नसीहत दी गई है। और उस अड़सठ पन्ने के फैसले की कॉपी में इतनी सारी बातें जस्टिस महोदय ने कही हैं जिसमें जे बी पारदीवाला ने बहुत कड़े शब्दों में समझा दिया है कि जज साहब आप न्याय नहीं कर रहे, बहुत गंभीर न्याय का खतरा यहां पैदा हो गया है। सुप्रीम कोर्ट की इस खास बेंच के द्वारा दिया गया फैसला देश भर के तमाम जजों और अदालतों को एक बड़े मैसेज के तौर पर देखा जा रहा है। ऐसे जजों के लिए खास करके जो आंखें मूंद कर सुनवाई करते हैं, जो अपनी सुनवाई में निष्पक्षता की कमी कर जाते हैं, जो किसी से प्रभावित होकर एक तरफा फैसला करने लगते हैं, उन सबको बड़ा मैसेज यहां मिलने जा रहा है। यह रिपोर्ट और इसमें फैसले में लिखे गए एक एक शब्द काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान से सुनते समझते जाइएगा और सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय की आप सराहना भी कर सकते हैं। दरअसल यह मामला एक ऐसे आरोपी से जुड़ा हुआ है जिसे मौत की सजा सुनाई गई थी, वो भी इसलिए कि उस पर यह आरोप लगा कि उसने दस साल की मासूम के साथ रेप किया और फिर उसकी बेरहमी से हत्या कर दी। इस मामले में ट्रायल कोर्ट ने बिना जांचे परखे उस व्यक्ति को मौत की सजा सुना दी। मामला जब अपील के लिए हाई कोर्ट पहुंचा तो Patna high court ने भी इस मामले में ढंग से कुछ भी नहीं किया, जांच न पड़ताल कुछ भी नहीं, और सीधे मौत की सजा को बरकरार रख दिया गया।
जब अपील सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और जब जज साहब ने आरोपी के वकीलों की बात सुनी तो वो हैरान रह गए और उसमें जो भी खामियां थी वो देख करके इनका मन संदेह से भर गया। और अब हम आपको बताते हैं कि उसमें कहां कहां गड़बड़ियां हुई थी, लेकिन उससे पहले यह समझना जरूरी है कि जस्टिस पारदीवाला ने क्या मैसेज दे दिया है। यहां पर कहा गया है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा, न्याय पाने के लिए सत्य की जीत होनी चाहिए। सत्य न्याय की आत्मा है। आपराधिक न्याय प्रणाली का एकमात्र विचार यह देखना है कि न्याय हो। न्याय तभी कहा जाएगा जब किसी निर्दोष व्यक्ति को सजा न दी जाए और दोषी को छूटने न दिया जाए। शीर्ष अदालत ने फैसला सुनाया, हमें यह कहते हुए खेद है कि उच्च न्यायालय ने उपरोक्त चर्चा के अनुसार उपरोक्त पहलुओं को पूरी तरह से नजरअंदाज किया। यदि उच्च न्यायालय ने रिकॉर्ड को देखने में थोड़ी सी भी परेशानी की होती तो तुरंत सी आर पी सी की धारा तीन सौ सड़सठ का सहारा लिया जा सकता था। अड़सठ पन्ने का यह फैसला है। यह मामला बेहद गंभीर है। कितनी बड़ी चूक हुई है और सुप्रीम कोर्ट से क्या फटकार के साथ नसीहत दी गई है वो हम आपको सिलसिलेवार तरीके से बताएंगे। लेकिन इस केस में कहां गड़बड़ियां हुई हैं वो भी समझा दिया गया है। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट की पीठ, जिसमें न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला और न्यायमूर्ति पी के मिश्रा भी शामिल थे, ने कहा एफ आई आर और गवाहों के पुलिस बयान पढ़कर हम स्तब्ध रह गए। पीठ ने पाया कि आरोपी निष्पक्ष सुनवाई पाने में विफल रहा क्योंकि बलात्कार सह हत्या मामले में भौतिक आवश्यकताओं को दरकिनार कर दिया गया, क्योंकि दोषी की मेडिकल जांच नहीं की गई, पीड़िता के अंडरगारमेंट्स को फॉरेंसिक जांच के लिए नहीं भेजा गया। जो कुछ साबित हुआ अभियोजन पक्ष के मामले के लिए घातक है, विशेष रूप से चूंकि वर्तमान मामला परिस्थिति जन्य साक्ष्य पर आधारित था, जहां चिकित्सा साक्ष्य महत्वपूर्ण है। यहां तक कि जांच के लिए भेजे गए पीड़िता के वेजाइनल स्वैब भी परीक्षण के दौरान प्रस्तुत नहीं किए गए। उन्होंने तो कहा कि ये जज कोई रिकॉर्डिंग मशीन नहीं होता है। हाइकोर्ट के जजों को फटकार लगाई गई है, निचली अदालत के जजों को भी जमकर क्लास लगाई गई है। यहाँ पर एक टिप्पणी देखिए, उन्होंने कहा है, पीठ ने कहा न तो बचाव पक्ष के वकील, न ही सरकारी वकील, न ही ट्रायल कोर्ट के पीठासीन अधिकारी और दुर्भाग्य से यहां तक कि उच्च न्यायालय ने मामले के उपरोक्त पहलू पर गौर करना और सच्चाई तक पहुंचने का प्रयास करना उचित समझा। पीठ ने महसूस किया कि ट्रायल जज मूक दर्शक बने रहे क्योंकि वह ट्रायल के दौरान अपने बयानों से पलटने के लिए गवाहों से प्रासंगिक सवाल पूछने में विफल रहे, जबकि सी आर पी सी की धारा एक सौ बासठ एक ट्रायल जज को पुलिस जांच के रिकॉर्ड की जांच करने की शक्ति देती है।
और इसके बावजूद वहां पर ट्रायल जज ने अपनी भूमिका का निर्वहन सही से नहीं किया। और आश्चर्य की बात है, जब मामला Patna high court पहुंचा तो वहां भी जजों ने इस मामले में कई पहलुओं को नजरअंदाज कर दिया। और इस बात का दुख सुप्रीम कोर्ट को है कि उन, उन्हें हाइकोर्ट से ऐसी उम्मीद नहीं थी। और फिर उन्होंने हाइकोर्ट के पास मामला फिर से भेजा है और कहा है कि जिस आरोपी को आपने मृत्युदंड की सजा सुनाई है, उस मामले में जिन पहलुओं को आपने मिस कर दिया जो कि न्याय के लिए गंभीर खतरा है, उस मामले पर, उस पहलू पर पहले जांच होनी चाहिए। नए सिरे से इस मामले की जांच कीजिए। ऐसे किसी को सजा दे देना न्याय प्रणाली की व्यवस्था का ही एकदम से उल्लंघन कर देना है। और यह फैसला अड़सठ पेज में लिखा गया है और इसमें इन अदालतों को निर्देश दिया गया है कि निष्पक्ष सुनवाई तभी संभव है जब अदालत सक्रिय रुचि लेती है और सभी प्रासंगिक जानकारी और आवश्यक सामग्री प्राप्त करती है, ताकि दोनों पक्षों को पूरी निष्पक्षता और निष्पक्षता के साथ न्याय प्रदान करने के अंतिम लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सच्चाई का पता लगाया जा सके। और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्देश दिया है कि वो आरोपी जो है नौ साल अब जेल में बिता चुका है, ऐसे में उसके परिवार की आर्थिक तंगी को देखते हुए एक ऐसे वकील की व्यवस्था कराई जाए जो इनके लिए केस लड़ सके, यह अनुरोध भी किया गया है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने हाइकोर्ट को, निचली अदालतों को और क्या नसीहत दी है कि जज रिकॉर्डिंग मशीन नहीं होता, उन तथ्यों को भी जरा समझिए। आप जरा देखिए अपने स्क्रीन पर क्या बातें बताई गई हैं। इसमें हिंदुस्तान में लिखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में Patna high court और निचली अदालत की कड़ी आलोचना की है, साथ ही हाइकोर्ट के आदेश को भी रद्द कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि निष्पक्ष होने का यह कतई मतलब नहीं है कि कोई अपनी आंखें बंद कर लेगा और एक रिकॉर्डिंग मशीन की तरह काम करने लगेगा। जस्टिस जे बी पारदीवाला ने इस मामले में अपने फैसले में सारे पहलुओं को समझाते हुए कहा है कि एक निष्पक्ष सुनवाई वह होती है जिसमें नियमों और सबूतों का सम्मान किया जाता है। आरोपी, वकील और जज सभी कोर्ट रूम के नियमों का पालन करते हैं। जो ट्रायल धारणा के आधार पर होता है उसे चुनौती दी जा सकती है। अगर फ्री और फेयर ट्रायल नहीं होगा तो जनता का न्याय व्यवस्था से विश्वास उठ जाएगा। किसी भी केस को निष्पक्ष तब तक नहीं माना जा सकता जब तक कोई निष्पक्ष जज सुनवाई ना कर रहा हो। इसके अलावा वकील और अभियोजक भी निष्पक्ष होने चाहिए। कोर्ट ने यहां तक कहा है कि निष्पक्ष न्याय के लिए यह भी जरूरी है कि कोई जज मूक दर्शक बनकर रिकॉर्डिंग मशीन की तरह काम न करे। उसे पता होना चाहिए कि आसपास क्या हो रहा है। अगर कोर्ट घटना से जुड़ी चीजों में सक्रिय रहता है और ध्यान से चीजों को समझता है तभी सही फैसला हो सकता है। उन चीजों पर गौर करना जरूरी है जो कि फैसले के लिहाज से महत्वपूर्ण है।
यह मैसेज जो है कहीं ना कहीं उन तमाम जजों के लिए है जो कहीं ना कहीं प्रभावित होकर या फिर आंखें मूंद कर कुछ भी फैसला कर रहे हैं, जिसमें आप राहुल गांधी के केस को भी देख सकते हैं कि कैसे गुजरात की अदालतों से एक ही फैसला आता रहा कि राहुल गांधी ने बहुत बड़ा अपराध कर दिया, इनके दोष सिद्धि पर रोक नहीं लग सकती। सबसे पहले बात तो मजिस्ट्रेट की अदालत ने उन्हें तो इतने बड़े अपराध का दोषी माना कि अधिकतम दो साल की सजा सुनाई थी और उनकी सांसदी तक चली गई थी। ऐसे पहलुओं को जब देखा जाता है और जो आज मामला Patna high court का आया, उससे साफ पता चलता है कि कितनी भयंकर गलती इन अदालतों ने कर रखी है, जिसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट उन्हें करेक्ट कर रहा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।